हेलो एवरीवन, आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि वो क्या सोच रहे हैं अभी इस वक्त, ठीक है? तो चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं अभी इस वक्त। कार्ड्स निकालते हैं एक एक करके और देखते हैं। चलो देखते हैं अब कार्ड्स क्या कुछ निकल के आता है। So bottom of the deck है मेरे पास यहाँ पे चूज़ वाइजली। आपके पर्सन कंफ्यूज है, आपके पर्सन कंफ्यूज हैं। कंफ्यूज इसलिए हैं कि इनके पास ऑप्शंस हैं, ठीक है, इनके पास ऑप्शंस है और इसी की वजह से ये पर्सन इतने ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पे इनके पास डिसीज़न लेना है इनको, बट इनको क्लैरिटी नहीं हो रही है, इसलिए ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। इनको ऐसा भी दिखता है जैसे कि इनके पास ऑप्शंस तो है, लेकिन आपको सबसे पहले रख करके ये पर्सन सोच रहे हैं कि हाँ, क्या आप इनके लिए बेटर हो या फिर कोई अदर पर्सन। तो कहीं ना कहीं ये आपको एक ऑप्शन के रूप में देख रहे हैं और आपके लिए इनकी कन्फ्यूज़न अभी भी बनी हुई है, इनको कोई क्लैरिटी नहीं है अभी। बट आज कार्ड्स देखते हैं ये कार्ड्स की क्या है ओवरऑल एनर्जी, लेकिन यही है, ठीक है। सो देखते हैं कार्ड्स। पेशेंस, ठीक है, suffering in silence, okay, intuitions and है मेरे पास यहाँ पे अथॉरिटी। कार्ड्स दिख रहे हैं आपको, ओके। तो यहाँ कार्ड्स यही बता रहे हैं मुझे सबसे पहले तो देखो आपके पर्सन सोचते हुए नज़र आ रहे हैं कि आप काफ़ी ज़्यादा, ठीक, काफ़ी ज़्यादा दर्द में हो, काफ़ी तकलीफ़ में हो और आप जो है शांत रह करके हर एक चीज़ को देखते जा रहे हो, हर एक चीज़ को समझते जा रहे हो, लेकिन आप कुछ बोल नहीं रहे हो। आपका दर्द, आपकी तकलीफ़ आपको इतना ज़्यादा परेशान कर रही है कि आपने इस पर्सन को कभी बताया भी है, लेकिन इस पर्सन ने आपके ऊपर भरोसा नहीं किया या फिर आपके ऊपर इन्होंने ध्यान नहीं दिया। तो अब इस पर्सन को एहसास हो रहा है आपका दर्द, आपकी तकलीफ़, जिस तरीके से आप रात में रोते हो, जिस तरीके से आप तकलीफ़ में होते हो, ये इनको समझ में आ रहा है अब, ठीक। आपने पेशेंस रखा है कि कभी तो वो समझेगा, कभी तो वो समझेगा, मेरी फीलिंग्स, मेरे इमोशंस कभी तो उसे पता चलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना ये पर्सन ऐसा जो है सोचते हुए दिख रहे हैं और यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन को काफ़ी ज़्यादा ईगो है, ईगो इश्यूज़ काफ़ी ज़्यादा हैं और इनका एक अपना है ज़िद्दीपन, ठीक है, ज़िद्दीपन बहुत ज़्यादा है इस पर्सन का। ज़िद के कारण से ये पर्सन जो है ना आपकी तरफ कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं और इनको कन्फ्यूज़न भी है। यहाँ पे इनकी इंट्यूशंस हालांकि बता रही हैं कि आप किस तरीके से तकलीफ़ में हो, किस तरीके से दर्द में हो और क्या कुछ झेल रहे हो, ठीक। यहाँ पे सारे चीज़ें जो है ना इस पर्सन को पता है, लेकिन फिर भी ये पर्सन अभी कंफ्यूज है और अभी ये कंफ्यूज ही रहेंगे, लेकिन आगे जाके आपके साथ जस्टिस भी होगा। सो ये रही रीडिंग, बाय बाय।